Alright ladies and gentlemen, boys and girls, welcome back to yet another one more brand new video of our. My name is Tigerkoul and this is Tiger Moto Store which is in Powai, Mumbai. ये वीडियो का काफ़ी दिनों से, काफ़ी महीनों से, काफ़ी लोगों को इसका इंतज़ार था, तो फाइनली हम ये लेकर आ गए हैं आपके पास। तो सब्जेक्ट लाइन से तो आपको पता ही चल गया होगा, ये वीडियो सोलेस सेबर वर्जन 5 के लिए होने वाला है। चलिए जल्दी से जल्दी वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं कि वर्जन 5 में क्या-क्या अपडेट्स हुए हैं। तो ये है सोलेस का सेबर जो कुछ इस कलर में है हमारे पास अभी आया हुआ। इसके दो और कलर्स आते हैं, टोटल तीन कलर्स में आता है। वो दो कलर एक यहां पर है और एक यहां पर। बहुत ही अच्छे अच्छे कलर्स इंट्रोड्यूस किए हैं। अभी फटाफट मैं ये पहन कर आपको दिखाता हूं कि कैसा लगता है। ओ यस, तो ये कुछ इस प्रकार का है। फिटिंग यार एकदम गजब लग रही है मेरे को तो।
I've been trying to fight the demons in my mind. I'll prevail with every battle if I'm right. Guess my aim was off, the target's out of sight. Would I be better if I left it all behind? 'Cause we could find a way, we could find a way. Find another place where we can just escape. We could find a way, we could find a way.
अभी इंपॉर्टेंट बात कि ये जैकेट में क्या नया आया है और क्या ये ऑफर करता है, ठीक है। एक तो इसमें जो कलर्स हैं वो डिफरेंट, तीन डिफरेंट कलर्स को इंट्रोड्यूस करा हुआ है, ठीक है। जो इसका बैक आर्मर है वो काफी बड़ा एक्सेल साइज का किया हुआ है, जो हम खोल के भी देखने वाले हैं, ठीक है। उसका कवरेज जो है काफी बड़ा कर दिया है। प्लस इन्होंने यहाँ पे ये हल्के हल्के हाईलाइट्स दिए हुए हैं जो तीनों कलर्स में, तीनों कलर्स के जैकेट्स में डिफरेंट डिफरेंट है। ब्लैक में नियॉनिश है और, अ, ये जो ग्रे मैंने पहना हुआ है यहाँ पे ब्लैक है विद रेड पट्टी। यहाँ पे, यहाँ पे भी रेड पट्टी दी हुई है जो बहुत ही क्यूट सी लग रही है आपको, ठीक है। और यहाँ पे भी रेड पट्टी को दिया हुआ है फास्टनिंग स्ट्रैप्स पे, जो बहुत ही क्यूट सी लग रही है मेरे को। बाकी ओवरऑल जैकेट का जो लुक है ऑलमोस्ट सेम है, खाली ये छोटे मोटे चेंजेस किए हैं। इसके फीचर्स में इन्होंने जो चेंजेस किए हैं, एक तो वो बैक आर्मर, और बैक आर्मर दिखाते टाइम आप लोगों ने जरूर ये नोटिस किया होगा कि यहाँ पे एक हम्प है। अब ये जो हम्प है इसको हम बोलते हैं स्पीड हम्प, जो किस लिए डाला जाता है जैकेट्स में, जो किस लिए यूज किया जाता है, विप्लैश से safety के लिए। अभी विप्लैश क्या होता है? विप्लैश एक ऐसा सिनेरियो होता है कि जहां पे एक राइडर अगर किसी अनफॉर्चुनेट इवेंट में इन्वॉल्व हो जाए, एक्सीडेंट में इन्वॉल्व हो जाए, तो विप्लैश की safety क्या होती है कि जो हमारी विप्लैश इंजरी होती है वो होती है कि गर्दन ऐसे और ऐसे जाए, ऐसे और ऐसे जब जाती है ना, जो इंजरी होती है उससे वो safety दिलाने के लिए इस स्पीड हम्प को इंट्रोड्यूस किया जाता है जैकेट्स में। ये ज़्यादातर आप मोटो जीपी ट्रैक वाले जो जैकेट्स होते हैं उन पे आप अमूमन देखेंगे ही देखेंगे, उन पे काफ़ी बड़े-बड़े होते हैं। सोलेस ने इसको टूरिंग के हिसाब से भी इस जैकेट में इंट्रोड्यूस करा है। इससे होगा क्या, इससे और ज़्यादा आपको इसमें safety मिलने वाली है। तो ये तो थी चेंजेस की बात। इसका जो रेन लाइनर है वो भी इन्होंने काफ़ी बढ़िया क्वालिटी का कर दिया है। टेन थाउजेंड एम एम तक का रेन का रेजिस्टेंस है उसमें, पानी का रेजिस्टेंस है उसमें, तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी होगी उसमें रेन protection से। और इसका थर्मल लाइनर भी स्टैंड अलोन जो आता है वो भी बढ़िया कर दिया है। बात करते हैं ओवरऑल जैकेट के स्पेसिफिकेशंस के बारे में। चेसी जो है जैकेट की पूरी की पूरी वो 700 डेनियर पीयू पॉलिस्टर की है, ठीक है। यहाँ पे आपके शोल्डर्स पे जो आप ब्लैक ब्लैक पैच देख रहे होंगे, जो जैकेट मैंने पहना हुआ है, ये जितना भी ब्लैक पैच है ये 900 पीयू पॉलिस्टर का दिया हुआ है और ज्यादा सेफ करने के लिए। कहां पे जो शोल्डर का इंपैक्ट है उसके ऊपर आप देखेंगे तो आपको स्लाइडर भी ऑब्वियसली देखने को मिलेगा, जो कि थर्मोप्लास्ट पॉलीयूरेथेन का बना है, टीपीयू जिसको बोलते हैं। अब आती है एल्बो की बारी। एल्बो पे भी आप देखेंगे तो ये कॉर्डुरा पैच दिया हुआ है, ठीक है, जो 1000 ग्रेड का है कॉर्डुरा, ठीक है। उसके बाद ये जो आर्मर्स है काफी बड़े कर दिए, मतलब यहां से चालू हो रहा है मेरा और यहां तक आ रहा है, कवरेज उसकी काफी बढ़िया कर दी है इन्होंने। पूरा का पूरा जो जैकेट है ऑल लेवल टू का है, including your chest. Safe tech का बैक पे है, शोल्डर्स पे है, एल्बोस पे है और पावर टेक्टर का आपके छाती पर है। यहाँ पे इसमें जिप्स की बात करें तो इसमें टोटल आपको चार जिप्स देखने को मिलती है, ठीक है। दो यहाँ साइड्स पे आपको देखने को मिलेंगी, एक आपके यहाँ पे चेस्ट पे देखने को मिलेगी और एक अंदर की तरफ दी हुई है जो वाटर रेजिस्टेंट जिप है। तो टोटल कितनी जिप्स हैं? चार। ट्रेडिशनली ऐसे टाइप के जैकेट्स में तीन ही जिप्स आपको देखने को मिलती हैं, दो ऊपर और एक अंदर है। वेलक्रोस की भी अगर मैं बात करूं तो देखिए कितना बड़ा बड़ा कवरेज दिया हुआ है इन्होंने, कितना तक भी आप टाइट करना चाहें आप कर सकते हैं। और ये कुछ इस प्रकार का खुलता है, तो आप फुल गॉन्टलेट gloves भी इसी इजीली आई थिंक पहन पाओगे। इसमें जो एक और बहुत ही बेहतरीन फीचर था जो आजकल अभी बहुत सारे ब्रांड्स ने भी इनकॉर्पोरेट करना चालू कर दिए हैं उनके जैकेट्स में, वो ये हाइड्रेशन ब्लेडर की जगह। तो हाइड्रेशन ब्लेडर का यहाँ पे पॉकेट दिया होगा जिसके ऊपर एच टू ओ लिखा होगा, जो केमिकल फॉर्मूला है, केमिस्ट्री का फॉर्मूला है वाटर के लिए, ठीक है।
यहाँ पे है और उसके नीचे एक और इन्होंने जिपर पॉकेट दिया हुआ है जिसमें आप अपना जो ट्रेडिशनल है जिसमें आप अपना रेन कवर, रेन जैकेट्स को स्टोरेज कर सकते हैं। पे आपका एक इमरजेंसी कॉन्टैक्ट डिटेल्स वाला कार्ड स्लॉट दिया हुआ है, यहाँ पे आपका की होल्डर दिया हुआ है। अगर आपको पसंद है चाबी को हमेशा लटकाना तो आप safety के हिसाब से यहाँ पे भी चाबी को लटका सकते हैं और निश्चिंत रह सकते हैं कि वो कहीं गिरेगी और घूमेगी नहीं। ठीक है, प्री कर्व्ड है ये जैकेट। अगर आप देखेंगे गौर से तो मेरे हाथ ऐसे रह रहे हैं, ये मैंने रखे नहीं है, वो जिम वाला स्टाइल नहीं कर रहा हूं मैं कि जो नए नए जिम जाते हैं ना वो ऐसे ऐसे चलते हैं, ये वैसा सीन नहीं है, ये प्री कर्व्ड है। उससे होता क्या है कि आप ऑन द गो इसको लेकर राइड पे जा सकते हैं बिना किसी टेंशन के, बिना किसी दिक्कत के। मैं कुछ और वर्ड यूज करने वाला था बट छोड़ दो, समझ गए होंगे आई थिंक। ठीक है, तो अभी हम मोटा मोटा मैंने आपको सारी चीजें बता दी हैं जैकेट के बारे में। अभी डायरेक्टली हम चलते हैं और इसके आर्मर्स को चेक करते हैं कि क्या है इसके आर्मर्स। तो अब हम जानते हैं कि क्या-क्या आर्मर्स हैं, उनकी स्पेसिफिकेशंस क्या है, उनकी रेटिंग्स क्या है। मैंने बता तो दिया, लेकिन हमेशा हमारी ये जिम्मेदारी होती है, हमेशा इस चीज़ पे मैंने पुरानी वीडियोस में भी, आने वाली वीडियोस में भी और स्टोर पे भी जो आते हैं, इस चीज़ पे मैं हमेशा एम्फेसाइज करता हूँ, जोर देता हूँ कि हमेशा खुद से चेक कीजिए। बेचने के लिए कोई भी स्टोर आपको बोल देगा कि यार ये तो लेवल टू है, कुछ तो बोल देंगे लेवल थ्री और फोर भी है, बट ये आपकी जिम्मेदारी है कि आपको वो आर्मर जैकेट से निकाल के चेक करने हैं। सबसे पहले ये चेस्ट का मैंने आर्मर निकाला है, आप देख सकते हो कितना वेंटिलेटेड है ये आर्मर। ऑब्वियसली चेस्ट पे रहेगा ऐसे, है ना, तो काफी सारे छिद्र होने चाहिए, काफी सारे स्पेस होना चाहिए ताकि हवा का इंटेक अच्छा रहे, हमें गर्मी कम से कम लगे, करेक्ट। तो ये जो आर्मर है, जैसा मैंने बता रहा था, ये एयरटेक का टाइप ए लेवल टू आर्मर है, यहाँ पे आप देख सकते हो। टेम्परेचर रेटेड नहीं है, but I don't think so यहाँ पे उतनी टेम्परेचर रेटिंग की जरूरत है। टेम्परेचर रेटिंग की कहाँ पे ज्यादा जरूरत होती है? आपके एल्बोज पे, आपके शोल्डर्स पे। क्यों, अब आप पूछोगे, ठीक है, पूछो पूछो पूछो, फिर मैं बताऊंगा। <laughs> अच्छा, वो इसलिए होती है क्योंकि हमारे जब हम बाइक चला रहे हैं, ठीक है, हम ऐसे बाइक चला रहे हैं, तो ये जो पार्ट्स होते हैं ये मूव ज्यादा करते हैं। छाती पे क्या मूव करूंगा मैं, है ना, ये मेरी छाती ऐसी रहने वाली है, ये और बैक मेरा आर्मर्स यहाँ पे सस्पेंड ही रहेंगे, ठीक है, क्योंकि हम इस पे कुछ नहीं कर रहे। तो टेम्परेचर रेटेड आर्मर्स जो नहीं होते हैं, मान लीजिए मेरा एल्बो का टेम्परेचर रेटेड नहीं है और मैं चला गया माइनस छः सात डिग्री में या चार पांच डिग्री में, तो होता क्या है टेम्परेचर से, ये जो आर्मर्स होते हैं रिजिड हो जाते हैं। मतलब आपको लगेगा ना कि यहाँ पे लकड़े का पीस डाल दिया आपने, तो उससे प्रॉब्लम ये होगी कि आप ऐसे मूव नहीं कर पाएंगे। क्यों? क्योंकि आर्मर की फ्लेक्सिबिलिटी नहीं रहेगी। इसीलिए आपके एल्बोस पे, आपके शोल्डर्स पे टेम्परेचर रेटेड आर्मर्स का होना जरूरी है। अगर आप Ladakh, Spiti, winter Spiti, winter Ladakh, ये सब चीजें अटेम्प्ट करने की, राइड करने की प्लानिंग में या फिराक में है, ठीक है। तो ये था चेस्ट आर्मर। तो ये है इनका एल्बो का आर्मर, ठीक है। ये एल्बो का आर्मर है, यहाँ पे देख सकते हो आप, साइकिल वाले भैया, पता नहीं कितना क्लियर होगा ये। तो यहाँ पे लेवल टू दिखेगा आपको, उसके बाद आपको दिखेगा कि ये टी प्लस और T minus. T plus T minus क्या होता है याद है ना मेरी पुरानी वीडियोस में, जो फॉलो करते हैं उनको बखूबी पता होगा, नए लोगों को बता देता हूँ। टी प्लस का मतलब ये हाई टेम्परेचर्स पे भी टेस्टेड है, टी माइनस का मतलब ये न्यूनतम टेम्परेचर्स पे भी टेस्टेड है, ठीक है। तो ये जो रेंज होती है न्यूनतम और अधिकतम temperature as in T minus और टी प्लस वाली जो रेंज होती है वो माइनस टेन से लेकर फोर्टी डिग्री तक की होती है, ठीक है। Forty degree T plus, T minus minus ten degree, ठीक है। इसके ऊपर लिखा हुआ है कि ये टाइप बी आर्मर है, यहाँ पे आप देख सकते हो CE rated type B armour है। टाइप बी का मतलब क्या है, ये मैक्सिमम कवरेज वाला है। टाइप ए का मतलब क्या होता है, उसकी कवरेज मतलब उसका एरिया, सरफेस एरिया जो वो कवर करेगा वो कम होता है। एल्बो का आर्मर। और अब बात करते हैं शोल्डर की। तो अगर ये दिखा दो आपको तो सीई रेटेड सेफ्टेक का है, और देखो यहाँ पे मेंशन भी है ये कौन सा है, राइट साइड के शोल्डर का है आर्मर, ठीक है। अभी इसको घुमा देते हैं, साइकिल वाले भैया को फिर से देखने की कोशिश करते हैं। साइकिल वाले भैया दिख रहे होंगे अगर, तो वहां पे आपको लेवल टू दिखेगा, उसके साथ आपको टी प्लस टी माइनस भी दिखेगा। मतलब कि ये एल्बो और शोल्डर्स, ठीक है, टेम्परेचर टेस्टेड है ऑलरेडी। और अब बात आती है हमारे बैक आर्मर की। बैक आर्मर देख रहे हो भाई साहब, मतलब मेरे यहां से क्या बोलते हैं इसको यार, गर्दन, मेरी गर्दन से लेकर यहां तक पूरा नीचे तक भाई कितना बड़ा है ये। तो ये जो आर्मर है ये भी एक अपग्रेड है वर्जन फाइव में। ये एक्सेल साइज का आर्मर है, बैक आर्मर। अगेन लेवल यहां पे देखेंगे तो लेवल टू का है, बट टेम्परेचर टेस्टेड नहीं है। और मेरे हिसाब से उतना इसमें फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि जो मैं बता रहा था आपको कि ये ऐसे सस्पेंडेड ही रहने वाला है। अगर रियलिटी में हम चेक करें, अगर मैं ऐसे दिखाऊं, देखो आर्मर ऑलमोस्ट यहां से मेरे यहां तक जा रहा है, ऑलमोस्ट यहां तक, देख रहे हो कवरेज कितना है इसका। So this is also one of the best things about this Sabre jacket that they have updated to. आशा करता हूं आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा और कुछ नया सीखने को मिला होगा। अगर मिला है तो बिना सब्सक्राइब किए नहीं जाना, अपने मित्रों में, अपने दोस्तों में, सब में ये वीडियो ज़रूर शेयर कीजिएगा और भाई को ऐसे ही सपोर्ट करते रहिएगा।
Instagram भी है हमारा, अगर आप लोगों को नहीं पता है तो यार वहाँ पे भी आ जाया करो, वहाँ पे भी हमें फॉलो करो यार। सबके मतलब हो रखे हैं बहुत सारे सब फॉलोअर्स वहाँ पे जिनको हम बोलते हैं, ठीक है। वहाँ पे भी हमारी Instagram की भी फैमिली को सपोर्ट करो, वहाँ पे आओ, हमसे बातचीत करो। और with that as always stay cool, stay healthy, stay ahead and don't forget to stay sexy like me. Take care of your Matashri, your Pitashri, always take their blessings. हमेशा पाँव छूकर ही घर से बाहर निकलिए, बाकी सब बढ़िया रहेगा आपकी ज़िंदगी में। मिलते हैं जल्दी ही एक नए ट्रैवल व्लॉग में। इस बार technicaltiger वाला व्लॉग नहीं होगा, ट्रैवल व्लॉग होगा। Fingers cross for that. Wish me all the best for my upcoming short ride, I would say.
We can just escape.
Peace out.
We can find a way. We can find a way. We can find a way. Find another place where we can just escape. We.